गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी से मैं आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, कुशल मंगल होंगे और आप सभी को नमस्ते। जैसा कि हमारी ये क्लास चल रही थी CURRICULUM AND SCHOOL की जो एक यूनिट है जिसके अंतर्गत आता है कि पाठ्यक्रम की प्रगति क्या है और पाठ्यक्रम का क्षेत्र क्या है। इसका कई बार बड़ा निबंधात्मक प्रश्न भी पूछ लिया जाता है। आज हम इसका पार्ट टू देख रहे हैं। इसका दूसरे चरण के अंदर हम देखेंगे कि पाठ्यक्रम का क्षेत्र पाठ्यक्रम का क्षेत्र के अंतर्गत बात चल रही थी, तो आज हम उसकी दूसरी क्लास शुरू करते हैं। आइए देखिए, और जहाँ पे भी आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आए तो एक बार या तो आप महाविद्यालय आकर संपर्क करें, जिस दिन भी आप फ्री हो उसी दिन आ जाएं, संडे को छोड़कर, ठीक है। या फिर आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट भी लिख सकते हैं। चलिए धन्यवाद। अब मैं अपने अपने टॉपिक पे आती हूँ। मनोविज्ञान के, जैसे कि हम कल पढ़ रहे थे कि मनोविज्ञान के साथ साथ मनोविज्ञान के विकास से भी, मनोविज्ञान की मनोविज्ञान के विकास से भी बालकों की बालकों की अन्य प्रवृत्तियों अन्य प्रवृत्तियों की समुचित विकास को महत्व दिया महत्व मिला तथा यह माना जाने लगा कि यह माना जाने लगा कि पठन पाठन केवल पठन पाठन पर ही ध्यान देना बालकों के लिए बालकों के विकास की दृष्टि से एकागी है। इस नवीन दृष्टिकोण का प्रभाव विद्यालयों के कार्यक्रमों पर पर पड़ा और उसमें व्यापकता विकसित हुई। अतः विद्यालयों में पठ पाठ्य विषयों के साथ साथ एक ऐसी प्रवृत्तियों का भी समावेश किया जाने लगा जिनसे बालकों में बौद्धिक ज्ञान के साथ साथ ऐसी प्रवृत्तियों का समावेश भी किया जाने लगा जिनमें बालकों में बौद्धिक ज्ञान के साथ साथ बालकों में स्वास्थ्य स्वास्थ्य, सौंदर्य बोध, सृजनात्मकता तथा अन्य महत्वपूर्ण गुणों का भी विकास हो सके। इस प्रकार हम देखते हैं कि इस प्रकार हम देखते हैं कि इस प्रकार हम देखते हैं कि पूर्व में पाठ्यक्रम की संकल्पना में परिवर्तन आते हैं आते रहे। जैसे पहले गुरुकुल गुरुकुल और आश्रमों में शिक्षा दी जाती थी बालकों को, फिर बाद में धीरे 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 उसका उसका रूप किसने ले लिया? विद्यालयों ने ले लिया, पाठशालाओं ने ले लिया, है ना। पूर्व में पाठ्यक्रम की संकल्पना में परिवर्तन आते रहे, किंतु बीसवीं सदी बीसवीं सदी के उत्तरार्ध से पाठ्यक्रम का क्षेत्र निरंतर व्यापकता की ओर बढ़ता रहा इस, तथा इसके साथ इसके अंतर्गत विविध प्रवृत्तियों का समावेश होता चला गया। इसके साथ इसके क्षेत्र इसके क्षेत्र के, के विस्तार में गति वर्तमान समय में इतनी तेज हो गई कि उसकी सीमा सीमा को चिन्ह चिन्हांकित करते ही उसमें कई अन्य प्रवृत्तियों का समावेश हो जाता हो जाता है। इसी स्थिति को देखकर बबिट महोदय ने भी कहा है कि उच्चतर जीवन के लिए प्रतिदिन और चौबीसों घंटे की जा रही समस्त क्रियाएं पाठ्यक्रम के अंतर्गत आ जाती है। बबिट महोदय का एक कथन आता है कि उच्चतर जीवन जीने के लिए जो हम प्रतिदिन जो चौबीसों घंटे जो हम क्रियाएं करते हैं, वे सभी समस्त क्रियाएं, वे सारी क्रियाएं किसके अंतर्गत आ जाती है? पाठ्यक्रम के अंतर्गत आ जाती है। प्रारंभ में पाठ्यक्रम का एक सीमा, पाठ्यक्रम का सीमा क्षेत्र विषयों के निर्धारित पाठ्य वस्तु तक ही सीमित था कि जो इस पाठ्य पुस्तक में इतना इस यहाँ तक दिया हुआ है तो सिर्फ ये यहीं तक ही पाठ्यक्रम का क्षेत्र समय सीमा या पाठ्यक्रम की जो सीमा क्षेत्र था वो वहीं तक ही निर्धारित था, सीमित था। शिक्षा तथा शिक्षा का उद्देश्य सूचनात्मक ज्ञान प्राप्त करना, शिक्षा का उद्देश्य सूचनात्मक ज्ञान प्राप्त करना होता था। किंतु बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में शैक्षिक मनोविज्ञान, शैक्षिक मनोविज्ञान, शैक्षिक समाजशास्त्र एवं शैक्षिक दर्शनशास्त्र आदि व्यवहार संबंधी विज्ञानों का तीव्र गति से विकास हुआ, जिसका प्रभाव पाठ्यक्रम निर्माण निर्माण पर भी पड़ा। साथ ही शिक्षण कार्य क्षेत्र में, साथ ही शिक्षण कार्य क्षेत्र में क्षेत्र में किए गए अनुसंधानों का भी पाठ्यक्रम के विकास पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। इसमें पूर्व में यह धारणा महत्वपूर्ण थी कि यदि शिक्षक अपने विषय ज्ञान विषय विषय ज्ञान अच्छा विषय का ज्ञान अच्छा अच्छा ज्ञाता है और विषय वस्तु पर उसका स्वामित्व है तो वह सफल शिक्षण भी करवा सकता है। जैसे शिक्षक करवाने शिक्षण के कार्य के लिए सबसे ज़्यादा क्या जरूरी होता है? पाठ्यक्रम जरूरी होता है, पाठ्यक्रम भी जरूरी होता है, शिक्षक भी जरूरी होता है, शिक्षार्थी भी जरूरी होता है। यदि यदि शिक्षक का यदि शिक्षक का अपने विषय पर अच्छा ज्ञान है, उसे अपने विषय की अच्छी पूरी जानकारी है, पूरी जानकारी मतलब अच्छी जानकारी उसे, अच्छा ज्ञाता अपनी विषय वस्तु का और उसका उसका स्वामित्व है, तो वह अच्छा शिक्षण अच्छा शिक्षण करवा सकता है, ठीक है। तथा ज्ञान तथा ज्ञान बालकों को भी प्रदान कर, कर सकता है। वह जो उसको ज्ञान होगा तो वह उस बालकों को भी प्रदान करेगा। किंतु यह धारणा प्राय गलत सिद्ध होती हुई देखी गई। मनोवैज्ञानिक अनुसंधानों से इस तथ्य की पुष्टि हो गई कि जब तक शिक्षार्थी नवीन ज्ञान को प्राप्त करने के लिए मानसिक रूप से तैयार न हो, तब तक भी उन्हें कुछ भी नहीं सिखाया जा सकता है। तो जब तक शिक्षार्थी अपने मानसिक रूप से वो तैयार नहीं होंगे, तब तक हम उन्हें कोई भी नई चीज नहीं सिखा सकते। साथ ही किसी नवीन ज्ञान को प्राप्त कर लेना ही नवीन ज्ञान को प्राप्त कर लेना ही बालक के लिए पर्याप्त नहीं होता।
जब तक बालक उस नवीन ज्ञान को प्राप्त करने के लिए मानसिक रूप से तैयार न हो, उसे कुछ भी सिखाया नहीं जा सकता। साथ ही नवीन ज्ञान को प्राप्त कर लेना ही बालकों के लिए पर्याप्त नहीं है। जब तक बालक उस नवीन ज्ञान को आत्मसात नहीं कर लेता, जैसे कि नवीन ज्ञान को जब तक वो अपने अंदर नहीं आप धारण नहीं कर लेता, उसको आत्मसात नहीं कर लेता, व्यवहार में नहीं उतार लेता उन सब ज्ञान को, नवीन ज्ञान को, तब तक व्यवहारिक दृष्टि से उसकी कोई उपयोगिता नहीं है। इस प्रकार विभिन्न विविध प्रकार के शोधों द्वारा द्वारा इस तथ्य की पुष्टि हो गई कि अधिगम अधिगम का परिपक्वता से संबंध होता है तथा अधिगम में व्यक्तिगत भेदों एवं प्रत्यक्ष अनुभव की भूमिका होती है। उसमें उनकी भूमिका होती है। इस दृष्टिकोण ने विद्यालयों के कार्यों में महत्वपूर्ण परिवर्तन ला दिया। अब विद्यालय के कार्य विद्यालय के कार्य केवल बालकों को ज्ञान देने के स्थान पर ऐसी स्थितियां प्रस्तुत करने कर, प्रस्तुत करना माना जाने लगा है जो बालकों के स्वभाव अनुसार स्व अनुभव द्वारा बालकों सॉरी बालकों के स्व अनुभव द्वारा ज्ञान प्राप्त करने एवं ज्ञान प्राप्त करने में सहायक सिद्ध हो सके। स्व अनुभव द्वारा बालक खुद के अनुभव खुद के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त कर रहा है वह सहायक सिद्ध हो सके। इस धारणा के फलस्वरूप क्रिया आधारित पाठ्यक्रम की संकल्पना प्रस्तुत की गई। पाठ्य जिसमें पाठ्य वस्तु के महत्व बनाए रखते हुए उसमें चयन एवं क्रियान्वयन के आधार पर उसका परिवर्तन पर, परिवर्तित किया गया। जैसे जैसे कि इसमें बताया गया है कि अधिगम के लिए एक अधिगम के लिए एक परिपक्व एक उम्र होती है है ना। जैसे हम किसी दो साल के बच्चे को कह सकते हैं क्या तू दसवीं को प्रश्न उत्तर हल कर ले, कर लेगा? नहीं कर लेगा। तो अधिगम कैसे होता है? उसकी परिपक्वता जरूरी होती है, है ना। अधिगम का संबंध किससे होता है? परिपक्वता से होता है, है ना। अनुभव एवं क्रिया, अनुभव एवं क्रिया पर आधारित, अनुभव एवं क्रिया पर आधारित, अनुभव एवं क्रिया पर आधारित, क्रिया पर आधारित पाठ्यक्रम को साकार रूप देने, साकार रूप देने, देने के लिए साकार रूप देने की दिशा में सर्वप्रथम प्रयास करने का श्रेय संयुक्त राज्य अमेरिका के वर्जीनिया राज्य को जाता है, है ना। संयुक्त राज्य अमेरिका का एक वर्जीनिया राज्य है, उसको जाता है, जहां पर शिक्षाविदों ने शिक्षा के लक्ष्य को सूचनात्मक ज्ञान से हटाकर संपूर्ण व्यक्तित्व निर्माण की ओर निर्देशित किया। जहाँ पे जहाँ के जो शिक्षाविद थे, मतलब शिक्षा के जो विद्वान थे उन्होंने क्या किया, शिक्षा के लक्ष्य को सूचनात्मक ज्ञान से हटाकर संपूर्ण व्यक्तित्व निर्माण में लगा दिया कि पूरा उसका व्यक्तित्व इस प्रकार से निर्माण, उसका व्यक्तित्व इस प्रकार से निर्माण किया जाना चाहिए, इस प्रकार से निर्देशित होना चाहिए, वो उसको निर्माण की ओर निर्देशित किया। इन शिक्षाविदों ने दो प्रमुख प्रश्नों, बालक को किस प्रकार का व्यक्तित्व व्यक्ति बनना चाहिए और उसे सामाजिक प्राणी होने के और तथा उसे सामाजिक प्राणी होने के कारण उसे किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, हमें किस प्रकार का व्यक्ति होना चाहिए, हमें किस प्रकार का व्यक्ति दयालु होना चाहिए, किस प्रकार का होना चाहिए, जो भी है ना, उसे तथा उसे सामाजिक प्राणी होने के नाते हमें किस हम मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है, तो सामाजिक प्राणी होने के नाते हमें किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, हमें किस प्रकार के कार्य करने चाहिए, है ना, के विस्तृत उत्तरों पर शिक्षा के लक्ष्यों को निर्धारित किया और शिक्षा के अनुभवों, शिक्षाविदों ने यह अनुभव किया कि शिक्षा के निर्धारित लक्ष्यों की पूर्ति हेतु समुचित परिवेश सामाजिक जीवन के स्वाभाविक कार्यों को पूरा करने में ही मिल सकता है। अतः पाठ्यक्रम अतः पाठ्यक्रम में ऐसे कार्यक्रम ऐसे कार्यों पर आधारित कर पाठ्यक्रम पर ऐसे कार्यों पर आधारित करने का निश्चय किया जा निश्चय किया गया जिसके फलस्वरूप विषय वस्तु के रूप में प्रतिष्ठित पाठ्यक्रम का ऐसा पाठ्यक्रम का स्थान ऐसी अभिवृत्तियों, अवबोधों, योग्यताओं एवं क्षमताओं आदि ने ले लिया जो कि सामान्य जो कि सामान्य सामाजिक जीवन के लिए उपयोगी सिद्ध हो सके। इस प्रकार पाठ्यक्रम पाठ्य सामग्री की उचित की सूची के स्थान पर अधिगम अनुभवों अधिगम अनुभवों के के रूप में परिभाषित किया जाने लगा और उसे संकल्पना के रूप में प्रतिष्ठा भी प्राप्त हुई। इस प्रकार इस प्रकार वर्तमान समय में इस प्रकार वर्तमान समय में विद्यालय के कार्य क्षेत्र इस इस प्रकार वर्तमान समय में विद्यालय के कार्य क्षेत्र समयबद्ध समयबद्ध पठन पाठन के सीमित घेरे से निकलकर एक व्यापक रूप धारण कर चुका है। ये कैसा रूप धारण कर चुका है? एक व्यापक रूप धारण कर चुका है। व्यापक यानी विशाल रूप धारण कर चुका है, जिसके कारण जिसमें निरंतर वृद्धि भी होती जा रही है, जिसके कारण इसकी सीमाएं निश्चित कर पाना बहुत कठिन होता जा रहा है। जो कि विद्यालयों में आयोजित की जाने वाली जो कि विद्यालयों में आयोजित की जाने वाली सभी प्रवृत्तियां पाठ्यक्रम का ही अंग होती है। अतः पाठ्यक्रम का विस्तार क्षेत्र का निर्धारण करना भी उतना ही कठिन कार्य है। फिर भी शिक्षाविदों ने पाठ्यक्रम के अंतर पाठ्यक्रम को उसके अंतर्गत संपादित किए जाने वाले कार्यों के आधार पर आधार पर सीमांकित करने का प्रयास किया है।
माइकल पेलार्डी के अनुसार सामान्यतः पाठ्यक्रम के पाठ्यक्रम को विद्यार्थी पाठ्यक्रम को विद्यार्थी के उन समस्त अनुभवों के रूप में परिभाषित किया जाता है जिन जिनका दायित्व विद्यालय अपने ऊपर लेता है और इस पर पाठ्यक्रम का तात्पर्य उन सभी क्रम उन क्रमिक कार्यों से है जो इन अनुभवों से जो इन अनुभवों से पूर्व जो इन अनुभवों से पूर्व पूर्व अपने ऊपर ले लेता है। इस इस रूप में पाठ्यक्रम का तात्पर्य प्राय उन क्रमिक कार्यों से है जो इन अनुभवों से पूर्व होने के साथ साथ इन अनुभवों को अनुभवों के बाद आयोजित किए जाते हैं। इन कार्यों को आठ वर्गों में समाहित किया जाता है, जैसे कि पहला लक्ष्य एवं उद्देश्य का निर्धारण करना, दूसरा है बालकों में संज्ञानात्मक विकास का पोषण पोषण बालकों में बालकों के मनोवैज्ञानिक एवं मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक स्वास्थ्य संवर्धन, अधिगम हेतु व्यवस्था, शैक्षणिक स्रोतों का उपयोग, छात्रों का व्यक्तिगत बोध एवं उनके अनुरूप शिक्षण, समस्त कार्यक्रमों एवं बालकों के कार्यों का मूल्यांकन और नवीन प्रवृत्तियों का साहचर्य। जैसे कि कुछ लक्ष्यों का कुछ निश्चित लक्ष्य एवं उद्देश्य का हमने निर्धारण कर दिया, उसके लक्ष्य हमने निर्धारित कर दिए, ठीक है, पाठ्यक्रम के अंतर्गत, है ना। फिर बालकों को संज्ञानात्मक ज्ञान, उसके जो संज्ञानात्मक, उससे जो बालकों को जो संज्ञानात्मक ज्ञान मिला, वो संज्ञानात्मक ज्ञान का विकास किस स्तर तक हो रहा है, ठीक है। फिर बालकों के मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक स्वास्थ्य संवर्धन पर इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, इस चीज को भी हमें जानना जांचना चाहिए, ठीक है। अधिगम हेतु अधिगम हेतु व्यवस्था भी होनी चाहिए। अधिगम हेतु किस प्रकार की व्यवस्था है, कैसी व्यवस्था है, ये सभी सभी प्रकार की व्यवस्थाओं का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। शैक्षणिक स्रोतों का हमें जितने भी प्रकार के शैक्षणिक स्रोत हैं वो सभी उन सभी शैक्षणिक स्रोतों का हमें उपयोग करना चाहिए। छात्रों का व्यक्तिगत बोध होना चाहिए, छात्रों को व्यक्तिगत रूप से इसका बोध होना चाहिए, उनका अनु, उनके अनुरूप ही शिक्षण व्यवस्था होनी चाहिए। छात्रों के उन सब चीज़ों का व्यक्तिगत बोध होगा और उसके अनुरूप ही वह क्या करेगा, शिक्षा व्यवस्था, शिक्षण व्यवस्था करेगा। समस्त कार्यक्रमों एवं तथा बालक के कार्यों का मूल्यांकन होना चाहिए। पाठ्यक्रम तब तक उपयोगी नहीं होगा, हमें पता नहीं चलेगा जब तक कि उस पाठ्यक्रम का हमें मूल्यांकन नहीं होगा। इसलिए हमेशा मूल्यांकन का होना बहुत आवश्यक है। इसीलिए पाठ्यक्रम के कार्यक्रम, समस्त जो भी कार्यक्रम हो रहे हैं पाठ्यक्रम के से संबंधित, विद्यालय से संबंधित, ठीक है, उनके बालकों को, बालकों के कार्यों का जितना भी जो कुछ भी बालक जो भी कार्य कर रहा है या जो भी अनुभव ग्रहण कर रहा है, जो भी नवीन नवीन प्रवृत्तियां वह ग्रहण कर रहा है, जो कुछ भी वह नवीन ज्ञान प्राप्त कर रहा है, उस सब चीजों का क्या होना चाहिए, मूल्यांकन होना चाहिए। मूल्यांकन होने से क्या होता है कि पता चल जाता है कि बालक ने किस, कहाँ तक उसे ग्रहण किया है, कहाँ उसने ग्रहण नहीं किया है। बालक की मानसिक एवं बालक की सभी प्रकार की स्थितियों का हमें इसमें पता चल जाता है। नवीन प्रवृत्तियों का का साहचर्य, जो कुछ भी जैसे मूल्यांकन भी हो गया, अब मूल्यांकन होने के पश्चात क्या होता है कि बालक ने जो वो नवीन ज्ञान जो प्राप्त किया वो नवीन प्रवृत्तियों के साथ वह किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है, क्या कितना आगे बढ़ बढ़ेगा, इस सब चीजों का भी उसे ज्ञान होना आवश्यक है। इस प्रकार उपयुक्त कार्य इस प्रकार उपयुक्त कार्य को संपादित करने के लिए विद्यालय में जिन प्रवृत्तियों का आयोजन किया जाता है उनके उनके प्रकार एवं संख्या में बहुत विविधता पाई जाती है। बहुत प्रकार एवं बहुत संख्या में उसमें विविधता पाई जाती है। किंतु व्यापक दृष्टिकोण के आधार पर अगर हम देखें तो तीन प्रमुख भागों में इसे वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे शैक्षणिक क्रियाएं, पाठ्य सहगामी क्रियाएं और रुचि कार्य, है ना। शैक्षणिक क्रियाएं, शैक्षणिक क्रियाएं या शैक्षणिक शैक्षिक क्रियाएं ले लें या शैक्षणिक प्रवृत्तियां ले लें, ठीक है। आप शैक्षणिक शैक्षणिक प्रवृत्तियां या शैक्षणिक क्रियाओं में क्या क्या आएगा? यद्यपि विद्यालय में समस्त क्रियाकलापों के साथ साथ शिक्षा क्षेत्र में की शिक्षा क्षेत्र की सभी सभी नवीन प्रवृत्तियां जहां वे जहां भी जिस रूप में भी चाहे उसमें आयोजित की जाती है, सभी शैक्षणिक होती है, किंतु सामान्य रूप से उन्हीं प्र, उन्हीं प्रवृत्तियों को शैक्षणिक कहा जाता है जिनका नियोजन कुछ निश्चित शैक्षिक लक्ष्यों सॉरी निश्चित लक्ष्यों की पूर्ति हेतु पाठ्य विषयों के पठन पाठन की दृष्टि से किया जाता है। इन प्रवृत्तियों का आयोजन मुख्य रूप से व्यवहारिक ज्ञान अर्थात प्रायोगिक कार्यों का पाठ्यक्रम में समावेश होने तथा पाठ्य नवीन शिक्षण विधियों द्वारा बालक की सक्रियता बालक की सक्रियता पर अधिक बल देने में देने के फलस्वरूप प्रयोगशालाएं, कार्यशालाएं, पुस्तकालय आदि शैक्षणिक प्रवृत्तियों के कार्यस्थल बन गए हैं। इसके साथ ही इसके इसके साथ ही इसके इसके साथ ही अधिगम अनुभवों अर्थात विद्यार्थियों द्वारा वास्तविक परिस्थितियों, विद्यालय वास्तविक परिस्थितियों में प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने पर भी अधिक बल दिया जाने लगा है। इस उद्देश्य से, इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु विभिन्न भौगोलिक भौगोलिक, वैज्ञानिक, औद्योगिक, धार्मिक, ऐतिहासिक, व्यावसायिक एवं सांस्कृतिक महत्व के स्थान के स्थानों स्थानों के भ्रमण एवं सर्वेक्षण आदि भी आयोजित किए जाते हैं, जहाँ पर जाकर छात्र वास्तविक स्थितियों वास्तविक स्थितियों का प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं। अतः इन्हें शैक्षिक प्रवृत्तियों में ही शामिल किया जाता है। जैसे कि इसके अंतर्गत आपको मैं समझा दूं अच्छे से, जैसे विद्यालय होता है ना, विद्यालय विद्यालय में जो कुछ भी आ रहा है ना, विद्यालय की जो भी शैक्षिक क्रियाएं आएगी, शैक्षिक प्रवृत्तियां आएगी, उसके अंतर्गत क्या आएगा कि जहाँ जैसे शिक्षा क्षेत्र के अंदर वे सभी प्रवृत्तियां और वे सभी आ जाएंगे जिस रूप में चाहे जब भी आयोजित हो, शैक्षणिक रूप शैक्षणिक ही होती है ना, शिक्षा की दृष्टि से होती है, किंतु सामान्य रूप से उन्हीं प्रवृत्तियों को शैक्षणिक कहा जाता है जिनका आयोजन जो होता है ना, जिनका आयोजन या जिनका नियोजन जो होता है कुछ निश्चित लक्ष्य के लिए होता है। और निश्चित लक्ष्य क्या हो सकते हैं, जैसे जैसे हमें दसवीं की परीक्षा पास करनी है तो हमारा लक्ष्य हो गया, निर्धारित पाठ्यक्रम हो गया कि भाई इस इन इन विषयों का ही हमें पठन कर, इन इन विषयों को ही हमें पढ़ाना है या उन्हें पढ़, तुम्हें पढ़, मतलब जो भी छात्रों को है उन्हें पढ़ना है। इन प्रवृत्तियों का आयोजन मुख्य रूप से व्यवहारिक ज्ञान एवं प्रायोग, प्रायोगिक कार्यों का प्रायोग <clears throat> प्रायोगिक कार्यों का पाठ्यक्रम में समावेश होने से होने तथा नवीन शिक्षण विधियों द्वारा बालकों की सक्रियता पर अधिक बल देने के फलस्वरूप प्रयोगशालाएं, कार्यशालाएं तथा पुस्तकालय आदि शैक्षणिक प्रवृत्तियों के कार्यस्थल बन गए। इसके साथ ही अब इसके साथ ही अब अधिगम अनुभवों अर्थात विद्यार्थियों द्वारा विद्यार्थियों द्वारा वास्तविक परिस्थितियों में प्रत्यक्ष रूप से ज्ञान प्राप्त करने पर भी अधिक बल दिया जाने लगा है। इस उद्देश्य की पूर्ति इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु विभिन्न भौगोलिक विभिन्न भौगोलिक, वैज्ञानिक, औद्योगिक, धार्मिक, ऐतिहासिक एवं व्यावसायिक एवं सांस्कृतिक सांस्कृतिक महत्व के जो स्थान होते हैं, जैसे हमें जैसे हमें पढ़, पढ़ना है कि भाई जैसे हमें पढ़ना राजस्थान में पढ़ना है कि भाई हमें पढ़नी है महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप पढ़ना है ना, चित्तौड़ पढ़ना है ना, चित्तौड़ पढ़ना है या उदयपुर पढ़ना है, तो हमें चित्तौड़ या उदयपुर के जो दुर्ग है वहाँ जाकर हम दुर्गों के बारे में हम भ्रमण करते हुए एक एक चीज़ों को हम लिख सकते हैं, हम अच्छे से याद कर सकते हैं, उनका सर्वेक्षण भी आयोजित कर सकते हैं, जहाँ पर जाकर छात्र वास्तविक स्थितियों का प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं। यह इसी इसके अंतर्गत जैसे भूगोल से संबंधित आते हैं, जैसे किसी भी फैक्ट्री का या औद्योगिक औद्योगिक आता ना, उद्योगों के से रिलेटेड, उनका वहाँ पर बालकों को वहाँ पर ले जाया जाता है और बालकों को बताया जाता है कि यह चीज़ यहाँ पर बन रही है और ये इस प्रकार से बनेगी, ये कच्चा माल यहाँ से आता है, यहाँ से तैयार माल वहाँ जाता है, ठीक है। अतः इन्हें शैक्षिक प्रवृत्तियों में ही शामिल किया जाता है। पाठ्य सहगामी क्रियाएं, अब अगर हम देखें पाठ्य सहगामी क्रियाएं, प्रारंभ में में पाठ्यक्रम का क्षेत्र, प्रारंभ में जो पाठ्यक्रम का क्षेत्र विभिन्न विषयों की, विभिन्न विषयों की पाठ्यक्रम का जो क्षेत्र था वो विभिन्न विषयों की पाठ्य वस्तुओं के अध्ययन अध्यापन तक ही सीमित माना जाता था। पाठ्यक्रम का जो प्रारंभ में जो क्षेत्र था ना, वो अध्ययन और अध्यापन तक ही सीमित माना जाता था। विद्यालय में आयोजित होने वाली, विद्यालय में आयोजित होने वाली खेल कूद, व्यायाम, संस, व्यायाम, सांस्कृतिक क्रियाकलाप आदि को को पाठ्येतर क्रिया क्रियाएं माना जाता, मतलब पाठ्य से अलग माना जाता था इन्हें। परंतु पाठ्यक्रम के व्यापक दृष्टिकोण के आधार पर इन प्रवृत्तियों को पाठ्य सहगामी क्रियाएं क्रियाओं का नाम दिया जा, नाम से जाना जाने लगा, है ना। पाठ्य सहगामी का अर्थ होता है पाठ्य सहगामी, पढ़ने के साथ साथ जो जो क्रियाएं चल रही है, जो जो भी चल रहा है विद्यालय के अंतर्गत, वह सभी क्रियाएं किसके अंतर्गत आएगी, पढ़ने के साथ साथ, है ना। कक्षा कक्ष में जो पढ़ाई हो रही है ना, उसके साथ साथ जो पठन पाठन का कार्य हो रहा, उसके सहगामी उसके साथ साथ जो जो भी क्रियाएं चल रही है, जो जो भी खेल कूद चल रहे हैं, वो सब किसमें आएंगे, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत आएंगे। वर्तमान समय में हाँ, परंतु पाठ्यक्रम का व्यापक दृष्टिकोण के आधार पर इन अब इन प्रवृत्तियों को पाठ्य सहगामी क्रियाओं के नाम से जाना जाने लगा। वर्तमान में विद्यालयों में वर्तमान में वर्तमान समय में विद्यालयों में वर्तमान समय में विद्यालयों में शिक्षकों के निर्देशन में शिक्षकों के निर्देशन में विभिन्न प्रकार की शिक्षकों के निर्देशन में विभिन्न प्रकार की पाठ्य सहगामी क्रियाएं आयोजित की जाती है। विभिन्न प्रकार के पाठ्य टीचरों के अनेक प्रकार के तो उत्सव मनाए जाते हैं, अनेक प्रकार की की जयंतियाँ मनाई जाती है, अनेक प्रकार के खेल कूद मनाए जाते हैं। खेल कूदों का आयोजन होता है ना, खेल दिवस भी मनाया जाता है, खेल कूद नहीं होते, खो खो का आयोजन कर लिया, कभी कबड्डी का कर लिया, कभी हॉकी का कर लिया, है ना। जिनमें कुछ प्रमुख कुछ प्रमुख वर्गों पाठ्य सरगर्मी क्रियाएं आयोजित की जाती है, जिन्हें कुछ प्रमुख वर्गों में निम्नलिखित रूप से निम्नलिखित रूप से वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे पहला, शारीरिक मानसिक शारीरिक विकास संबंधी क्रियाएं, शारीरिक विकास संबंधी क्रियाएं। अब शारीरिक विकास कैसे होगा? इसके अंतर्गत शारीरिक शारीरिक प्रशिक्षण, पीटी पीटी परेड होती है ना, पीटी, व्यायाम, खेलकूद, है ना, खेलकूद, टेरिंग, पर्वतारोहण, हाइकिंग, तैराकी, नौकायान आदि क्रियाओं के साथ साथ स्वास्थ्य प्रशिक्षण, रोगों से बचने का बचने के उपाय, शुद्धता एवं स्वच्छता का ध्यान, शुद्ध एवं पौष्टिक आहार आहार, मध्याह्न आदि बातों, मध्याह्न भोजन आदि बातों को समाहित किया जाता है। दूसरा आएगा साहित्यिक क्रियाएं। अब साहित्यिक क्रियाओं में क्या क्या चीजें आएगी? साहित्यिक क्रियाओं में आएगा इसके अंतर्गत भाषण, कला, वाद विवाद, विचार गोष्ठी, कार्य संगोष्ठी, कविता पाठन, अंताक्षरी, परिचर्चा, वार्ता, आशु भाषण, पत्रिका प्रकाशन, लेखन, समाचार एवं पत्र वाचन एवं पुस्तकालय एवं वाचनालय के उपयोग आदि से संबंधित प्रवृत्तियों का समावेश होता है। देखो साहित्यिक क्रियाओं के अंतर्गत क्या क्या आएंगे, जैसे भाषण कला, जो कभी भाषण कला रख ले, वाद विवाद रख ले, डिबेट पर ना, डिबेट कंपटीशन ना, वाद विवाद पर, जिसमें एक एक विद्यार्थी अपने पक्ष, उसके पक्ष में बोलेगा तो एक विद्यार्थी उसके विपक्ष में बोलेगा ना, वाद विवाद प्रतियोगिता रखते हैं, वाद विवाद प्रतियोगिता आपने नाम सुना होगा। विचार गोष्ठी, अपने विचार रखे, कार्य संगोष्ठी, अपने कार्य सब मिलजुल कर एक जगह बैठकर कार्य करे, कविता का पाठ करे, अंताक्षरी करे, किसी विषय किसी किसी विषय वस्तु के ऊपर चर्चा करे, वार्तालाप वार्ता करे, आशु भाषण दे अपना, पत्रिका में उसके जितने भी उसका लेख आता है उसके बारे में छोटे छोटे उसके लेख आते हैं, उसको काट के रखें, उसको सजाएं, लेखन करें, समाचार करें, पत्र वाचन करें, पुस्तकालय एवं वाचनालय का उपयोग करके जो भी शैक्षणिक प्रवृत्तियों का समावेश होता है वो सब किसके अंतर्गत आते हैं? साहित्यिक क्रियाओं के अंतर्गत आते हैं। अब अगली आती है सांस्कृतिक क्रियाएं। अब सांस्कृतिक क्रियाओं के अंतर्गत क्या आएगा? सांस्कृतिक क्रियाओं के अंतर्गत आएगी सांस्कृतिक क्रियाएं। इसके अंतर्गत एकल एकल अभिनय, है ना, एकल अभिनय, मूल अभिनय, नाटक प्रह नाटक प्रहसन, संगीत, नृत्य एवं अन्य मनोरंजनात्मक क्रियाएं आएगी, है ना। तो सभी प्रकार की मनोरंजन, जो भी मनोरंजनात्मक जितने भी क्रियाएं आती है वो सभी इसमें सम्मिलित की जाती है। सृजनात्मक क्रियाएं, इस वर्ग में इस वर्ग में बालकों की सृजनात्मक क्रियाएं, सृजनात्मक का अर्थ होता है बालक में कुछ नवीन करना, कुछ नवीन खोजना, है ना।
इस वर्ग में बालकों की रचना संबंधी प्रवृत्तियों की चित्रकारी, पिचकारी, दस्तकारी, बागवानी, उपयोगी वस्तुओं का निर्माण एवं नवीनता की खोज आदि को समावित किया जाता है। अब सामाजिक क्रियाएं, ये सभी किसके अंतर्गत आती है? सृजनात्मकता के अंतर्गत आती है। अब सामाजिक क्रियाएं अगर हम देखें तो सामाजिक क्रियाओं के अंतर्गत क्या है, क्या आएगा? सामाजिक क्रियाओं के में सामाजिक क्रियाएं, इसमें इस वर्ग में बालकों की रचना रचना संबंधी प्रवृत्तियां, रचना संबंधी जो भी जो भी बालक रचना कर रहा है उन सभी रचनात्मक प्रवृत्ति आती है। किसके अंतर्गत आती है? सृजनात्मकता के अंतर्गत आती है। हाँ, अब सामाजिक क्रियाएं, सामाजिक क्रियाएं देखें हम। सामाजिक क्रियाएं बालकों द्वारा, विद्यालयों द्वारा बालकों के माध्यम से सामाजिक क्रियाएं जिसके अंतर्गत सफाई सफाई अभियान, साक्षरता का प्रसार, स्वास्थ्य संबंधी जानकारियां आदि आदि का प्रचार, है ना, स्वास्थ्य संबंधी जानकारियों का प्रचार प्रसार, सामाजिक कुरीतियां, अंधविश्वास को दूर करने हेतु प्रचार अभियान, प्रचार करना, अभियान अभियान जारी करना आदि संचालित करने का, आदि संचालित करना इसके अंतर्गत आता है। समाज से संबंधित, इसके अंतर्गत क्या आएगा? समाज से संबंधित सभी कार्य आ जाएंगे जो विद्या जो विद्यालय द्वारा आयोजित किया जाता है कि भाई आज सफाई कार्यक्रम रखा जाएगा, आज साक्षरता प्रसार के लिए प्रसार प्रसार के लिए जो आपको जो कुछ भी नवीन जानकारी इकट्ठी करनी है वो देना है, घर घर जाकर बालकों को शिक्षा के लिए हमें प्रोत्साहन करना है। जैसे समाज की में जितनी भी कुरीतियाँ फैली हुई है, जितने भी जितने भी प्रकार के अंधविश्वास चल रहे हैं, उन सभी अंधविश्वासों को दूर करने के लिए बालकों के द्वारा बालक क्या करेगा, विद्यालय द्वारा विद्यालय में आयोजित होगा, विद्यालय में आयोजित होगा तो बालक उन्हें घर जाकर बताएगा या अपने आस पड़ोस में बताएगा या उनको कुरीतियों को दूर करने के लिए कुछ अभियान अभियान से जुड़ेगा या कुछ प्रचार प्रसार करेगा। इससे सब ये सब किसी के किसके अंतर्गत आएंगे? सामाजिक क्रियाओं के अंतर्गत आएंगे। अब आएगा राष्ट्रीय क्रियाकलाप, अंतिम सॉरी हाँ इसका अंतिम है राष्ट्रीय क्रियाकलाप। इसके अंतर्गत दिवसों एवं राष्ट्रीय राष्ट्रीय नेताओं की जयंतियां मनाना। इसके अंतर्गत हम क्या करेंगे, जैसे संविधान दिवस आया अभी, तो संविधान दिवस मनाना, है ना, राष्ट्रीय नेताओं की जयंतियां मनाना, है ना, जैसे जितने भी प्रकार की महात्मा गांधी जयंती हो गई, स्वामी विवेकानंद की जयंती हो गई, है ना, उन सभी जयंतियों को मनाना। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी यानी एनसीसी, स्काउटिंग, रेड क्रॉस, है ना, राष्ट्रीय सेवा योजना, एनएसएस, है ना, राष्ट्रीय सेवा योजना, है ना, एनएसएस, आपातकाल में देश एवं समाज सेवा तथा आंतरिक सुरक्षा में सहयोग एवं सांप्रदायिक सद्भाव सद, सांप्रदायिक सद्भाव में सहयोग तथा राष्ट्रीय कार्य राष्ट्रीय कार्यक्रमों राष्ट्रीय कार्यक्रमों के प्रचार प्रसार में सहयोग सहयोग आदि प्रवृत्तियाँ प्रवृत्तियाँ आती है ना। जिससे आप जैसे कई सब दिवस मनाना या राष्ट्रीय नेताओं की जयंतियाँ मनाना, आपातकाल में देश एवं समाज की सेवा करना, आंतरिक रूप से देश को सुरक्षा एवं सहयोग प्रदान करना, सबसे ज़्यादा जरूरी है आंतरिक रूप से हमारे देश को सुरक्षा एवं सहयोग प्रदान करने की, सांप्रदायिक सद्भाव की भावना बनाए रखना, राष्ट्रीय कार्यक्रमों का प्रचार प्रसार करने में सहयोग करना आदि प्रवृत्तियाँ किसके अंतर्गत आएगी? राष्ट्रीय क्रियाकलापों के अंतर्गत आएगी। अब इसका आखिरी बिंदु है रुचि कार्य। अब इसमें रुचि कार्य के अंतर्गत क्या क्या आएगा? इसके अंतर्गत वे सभी प्रवृत्तियां आ जाती है जिनका नियोजन, जिनका आयोजन विद्यालय द्वारा बालकों की रुचियों का समुचित विकास करने, है ना, बालकों का, बालकों की रुचियों का समुचित विकास करने तथा इसका उद्देश्य से, इस उद्देश्य करने के उद्देश्य से किया जाता है। तो बालकों में जो रुचियां हैं वो रुचियां को और ज़्यादा विकसित किया जाए, है ना, इसके उद्देश्य से बालकों में ऐसी आयोजन किए जाते हैं ना। इस प्रकार के की प्रवृत्तियों में विभिन्न वस्तुओं जैसे टिकट, सिक्के, पत्थर आदि का संग्रह करना, चित्र एवं कार्टून बनाना, फोटोग्राफी करना, बेकार पड़ी चीजों बेकार पड़ी चीजों के चीजों से उपयोगी वस्तुएं बनाना, विभिन्न विभिन्न प्रकार के चित्रों के एल्बम तैयार करना, विभिन्न प्रकार के चित्रों के एल्बम तैयार करना तैयार करना आदि शामिल है। यद्यपि विद्यालय में आयोजित किए जाने वाले किए जाने वाली प्रवृत्तियों को उपयुक्त तीन तीन वर्गों में विभाजित किया जाने का प्रयास किया गया है, किंतु इसे सही मायने सही मायने में न तो इन प्रवृत्तियों में पूर्ण सूची तैयार की जा सकती है और न ही उन्हें निश्चित रूप से किसी वर्ग में रखा जा सकता है। उदाहरण, अगर हम इसके उदाहरणार्थ देखें तो वाद विवाद या परिचर्चा, पैनल चर्चा आदि प्रवृत्तियों को पाठ्य सहगामी क्रियाओं आदि को पाठ्य सहगामी क्रियाओं के अंतर्गत अंतर्गत साहित्यिक प्रवृत्तियों में शामिल सम्मिलित किया जा, जाता है। किंतु किंतु यदि किंतु यदि इन्हीं प्रवृत्तियों को निर्धारित पाठ्यक्रम के पाठ्यक्रम के का, किसी कारण कारण के अध्ययन अध्यापन की किसी विधि के रूप में प्रयोग किया जा किया जाता है तब तब यही शैक्षिक प्रवृत्तियां हो जाती है। इस प्रकार व्यवस्था इस प्रकार की व्यवस्था परिवर्तन के फलस्वरूप भी इनमें परिवर्तन होता रहता है। उदाहरणार्थ खेल पाठ्य सहगामी प्रवृत्तियों के अंतर्गत आ जाता, आता है, किंतु कुछ राज्य ने इसे अब तक एक अनिवार्य, अब तक एक, कुछ राज्यों ने इसे अब एक अनिवार्य विषय के रूप में पाठ्यक्रम में एक निश्चित स्थान प्रदान किया किया है। अतः अब अतः अब यह शैक्षिक प्रवृत्तियों का, प्रवृत्तियों में सम्मिलित हो गया है। वास्तव में पाठ्यक्रम के विकास, वास्तव में अगर हम यदि पाठ्यक्रम का विकास देखें तो पाठ्यक्रम का जो विकास का जो इतिहास है वह मानव जीवन के विकास की प्रक्रिया का ही परिणाम है। जिस प्रकार मानव जीवन का विकास विकास की हुई, हुआ है, उसी प्रकार किसका विकास हुआ है? पाठ्यक्रम का भी विकास हुआ है। मानव द्वारा प्रगति पर विजय, मानव द्वारा प्रगति पर विजय प्राप्त करने का अभियान, मानव द्वारा प्रगति पर विजय प्राप्त करने का अभियान, नवीन खोज एवं आविष्कार, नवीन खोज एवं आविष्कार, निरंतर परिवर्तित होने वाली सामाजिक आर्थिक परिस्थितियां, ज्ञान का विस्फोट तथा विभिन्न राजनीतिक विचारधाराओं आदि के द्वारा मानव को सदैव नई चुनौतियों का सामना करना पड़ता करना पड़ता है। इन चुनौतियों का सफलतापूर्वक समाधान समाधान निकालने के लिए मानव ने अपनी मानव ने अपनी वर्तमान, मानव ने, मानव को अपनी वर्तमान वर्तमान अवस्था में यथोचित परिवर्तन, परिवर्धन करते रहना पड़, कर, करते रहना पड़ता है। समाज का भी यह प्रयास रहता है कि वह बालकों को जीवन में ठीक प्रकार से समायोजित कर हो सकने हो सकने हो सकने हेतु उपयुक्त शिक्षा उपयुक्त शिक्षा की व्यवस्था कर सके। उसके तदनुसार शिक्षा के उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम में में उपयुक्त परिवर्तन एवं परिवर्धन की प्रक्रिया चलती रहती है। उदाहरणार्थ प्रजातांत्रिक शिक्षा शासन प्रणाली की स्थापना के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों में नागरिकता की शिक्षा की आवश्यकता उत्पन्न हुई। औद्योगिक प्रगति के कारण औद्योगिक प्रगति के कारण बढ़ती हुई दुर्घटनाओं के बचाव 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 हेतु पाठ्यक्रम में सुरक्षा शिक्षा तथा मौलिक मजदूर एवं झगड़ों के निराकरण हेतु पाठ्यक्रम में समाजवादी दृष्टिकोण का समावेश किया गया। वैज्ञानिक प्रगति का वैज्ञानिक प्रगति तथा आवागमन के साधनों के विकास के फलस्वरूप विभिन्न देशों को एक दूसरे के नज़दीक जाने का अवसर प्रदान प्राप्त हुआ और उन्हें एक दूसरे भू एक दूसरे के भूभागों एवं वैभव संपदा की जानकारी प्राप्त हुई। अतः विकसित अतः विकसित देशों ने एक दूसरे एक विकसित देशों ने दूसरे छोटे देशों एवं राज्यों को अपने अधिकार में करने तथा उपनिवेश स्थापित करने की करना प्रारंभ हुआ, जिसके कारण छोटी छोटी लड़ाइयाँ के साथ साथ दो विश्व युद्धों ने से भी विश्व शांति, विश्व मानव जाति को गुजरना पड़ा। इसके समाधान हेतु अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव एवं विश्व शांति स्थापित करने का प्रयास किया जाने लगा। परिणाम स्वरूप पाठ्यक्रम में में पाठ्यक्रम में राष्ट्रीय एवं भावना, भावात्मक एकता तथा नागरिक, नागरिकता की शिक्षा के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव एवं विश्व बंधुत्व की शिक्षा का भी समावेश किया गया। विश्व पाठ्यक्रम का क्षेत्र का विस्तार के संबंध में यह यह बात महत्वपूर्ण है, यह यह बात महत्वपूर्ण भी है कि प्रारंभ में शिक्षा शिक्षा के अभिजात वर्ग तक ही सीमित थी। केवल ब्राह्मणों तक ही शिक्षा, ब्राह्मण या जो उच्च वर्ग के थे, अभिजात जो उच्च वर्ग के थे वहीं तक ही शिक्षा थी। इस वर्ग को जीविकोपार्जन की कोई चिंता नहीं होती थी तथा वह अपने बालकों अपने बालकों को अपने वर्गीय हितों को ध्यान में रखते हुए शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करता रहा। इसके फलस्वरूप पाठ्यक्रम भाषा, साहित्य, इतिहास, ललित कलाओं तथा सामान्य शिष्टाचार तक ही सीमित था। किंतु शिक्षा का धीरे धीरे प्रसार धीरे धीरे मध्यम वर्ग तथा मध्यम वर्ग से निम्न वर्ग तक हो गया। इस मध्यम वर्ग को अपनी रोजी रोटी कमाने हेतु व्यावसायिक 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 विषयों का समावेश, बौद्धिक एवं व्यावसायिक विषयों का समावेश भी कर दिया गया। अठारहवीं शताब्दी में यूरोप में औद्योगिक क्रांति ने पाठ्यक्रम में अधिक से अधिक वैज्ञानिक एवं औद्योगिक विषयों को सम्मिलित सम्मिलित करने से कर, करने के लिए सभी को बाध्य कर दिया गया। बाद में व्यवसायों की संख्या बहुत अधिक बढ़ जाने के कारण व्यवसाय विशेष में विशिष्टता प्राप्त करने की होड़ के अनुकूल विषय के चयन की आवश्यकता का अनुभव किए जाने लग, किया जाने लगा। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु पाठ्यक्रम में विभिन्न विभिन्न विकल्पों की विकल्पों एवं धाराओं की व्यवस्था की गई। छात्र अपनी योग्यता, क्षमताओं एवं अभिरुचियों के अनुसार ही सही विषय चुन सके एवं उन्हें एवं उन्हें इसके लिए निर्देशन एवं परामर्श परामर्श के कार्यक्रम कार्यक्रम भी पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया गया। चूँकि बालकों को व्यावसायिक व्यावसायिक जीवन के साथ साथ पारिवारिक, सामाजिक एवं व्यक्तिगत जीवन में भी समुचित समायोजन होने की समायोजन करने की आवश्यकता होती है। अतः निर्देशन एवं परामर्श एवं निर्देशन एवं परामर्श का कार्य का कार्य व्यावसायिक के व्यावसायिक के साथ साथ व्यावसायिक के साथ साथ पाठ्यक्रम का अंग माना जाने लगा। इस प्रकार वर्तमान युग में इस प्रकार वर्तमान युग में जनसंख्या वृद्धि, महानगरों की घनी आबादी एवं गंदी बस्तियों आदि के कारण मानव को विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों के खतरे का सामना करना पड़ रहा है, जिससे अनेक प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हो रही है। अतः अभी अतः अब पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा, स्वास्थ्य शिक्षा एवं पर्यावरण की शिक्षा को स्थान दिया जाना अनिवार्य होता जा रहा है। इसके साथ ही आधुनिक शिक्षा, आधुनिक युग अंतरा अंतरिक्ष युग एवं कंप्यूटर युग के रूप में विकसित हो रहा है। अतः अब अतः अब पाठ्यक्रम में अंतरिक्ष संबंधी ज्ञान, कंप्यूटर संबंधी ज्ञान का अधिक से अधिक समावेश कर, करने में काफ़ी तत्परता काफ़ी तत्परता से प्रयास किए जा रहे हैं। परिणाम स्वरूप नित्य नए विषयों के नाम सुनने को आ रहे हैं, रोज रोज नए नए विषय हमारे सामने आ रहे हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि मानव जीवन से संबंधित हर पक्ष पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। अर्थात पाठ्यक्रम में संशोधित व संवर्धित क्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक मानव का अस्तित्व है। धन्यवाद। आपको कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो एक बार आप पुनः मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें या महाविद्यालय में आकर मुझसे संपर्क करें। धन्यवाद।